आप इसे हो मैं तो ठीक हूँ आप ठीक हूँ आप ठीक हूँ आप ठीक हूँ आप ठीक हूँ और अगर नहीं किया होगा तो आप उसको जल्दी से फिनिश कर लो कि आप उसको जल्दी से फिनिश करोगे तो फिर हम नेक्स्ट वर्क स्टार्ट करेंगे अगर आप उसको फिनिश नहीं करोगे तो हम नेक्स्ट वर्क कैसे करेंगे तो फिर आज हमने नेक्स्ट वर्क करना है और अगर आपको कोई प्रीवियस वर्क रहता है तो आप उसको फ कुछ पिंट करना है और तीचर देखेंगी कौन अपना बॉक अच्छ से कम्वडीट करेगा ठीचर उसको कैंडी भी देंगी उसको स्टार्स भी देंगी और उसके लिए सर्प्राइज भी होगा और जो नहीं करेगा तो इसके लिए तो कुछ भी नहीं होगा क्यूंकि वह त important thing you need to do और आपने एक और important work करना है आपको पता है वो क्या work है don't tease your mama while doing your work, okay? जब आप अपना work करोगे तो आपने पनी mama को तंग नहीं करना, यूँकि अगर आप mama को तंग करोगे तो सब angry हो जाएंगे, mama भी angry हो जाएंगे, ma'am भी angry हो जाएंगे, यह तो bad boy और bad girl है, तो मैं तो इससे बात नहीं करूँगा और मैं इसको work नहीं कराऊँगा, तो आपने अच्छा सा good work मामा के बाबा के पास बैट के करना है, okay? let's start the day, अब हम अपना day start करते हैं, do you know what is do you know what is day today, आपको पता है आज क्या day है, किस को तो किस को पता है कि आज क्या day है, मुझे तो पता है आज क्या day है, आपको पता है आज क्या day है, I will tell you today is monday, today is monday, what is the day today, monday, and do you know what is the date today, किस को पता है कि आज क्या date है, आपको नहीं पता, मैं आपको पता हूँ आज क्या date है, 22nd June 2020, 22nd June 2020 Today is Monday and 22nd June 2020 Do repeat with me अब आप मेरे साथ इसको repeat करो Monday 22nd June 2020 And you know it's summer time आपको पता यह summer time है So weather is sunny and hot और जो weather है हमारा वो इसमें इतनी गर्मी है इतनी sweating होती है और बहुत होट हो जाता है और फिर हमारा दिल करता है हमारे पास हम इसमें cold drinks पीएं हम इसमें ठंडी ठंडी चीज़ें पीएं और खाएं और ताके हमें इतनी गर्मी ना लगें हम इतनी sweating ना हो और हम अपना दे अच्छे स्पेंड करें Reception K1 Class Now we are going to to read the start the topic and the topic that we are going to start today और हमारा topic जो है आज वो है Letter D किस-किस ने Letter D से पहले जो letters आपको send किये थी teacher ने वो learn किये हैं किस-किस ने किये हैं? किसी को किसी ने learn किये? यह तो हमने Reception Class में भी तो learn किये थे ना तो आप मुझे बता सकते हो वो कौन से letters है मुझे पता है कि आपने वो कर ली होंगे तो मैं आपके साथ इसको learn करती हूँ read करती हूँ तो आप जो फिर हम learn करेंगे एक साथ और फिर उसको write भी करना सीखेंगे और उसको read भी करेंगे उसके friends भी देखेंगे कि D के friends कौन होते हैं and D का sound क्या होता है okay now firstly today we will get to know about the next letter D it comes after the letter C और यह letter C के बाद आता है D किस को बता है कि letter D जो है वो letter C के बाद आता है किसी को बता है? मुझे तो पता है तो मैं आपको बताती हूँ the first letter is letter A and its sound is A A, A and the second letter is B and its sound is B A, A, B, B and the third letter is C and its sound is K C, K and the fourth letter and the new letter is D and its sound is D D, D D, D and the sound is D and I'll show you the some friends of D, D D, D जो D, D के friends हैं or D के sound का साउंड आरहा है? can you tell me के यह किसका sound है? यह किसका friend है? dog जो है वो किसका friend है? D के friend है? D के friend है यह? B के friend है? D, D for dog मैं आपको बताती हूँ यह किसका friend है? D, D is for dog द द द is for duck and the next one is dove dove तो bird होती है और वो किसकी friend होती है वो द की friend होती है द द is for dove and the fourth one is donkey donkey किसका friend है donkey भी द का friend है किसको पता है donkey डी डल का friend है किसी को पता है मुझे तो पता है donkey डी डल का friend है आपको पता है donkey किसका friend है donkey भी डी डल का friend है और हमने इतने सारे friends को देखा है डी डल के तो अब हम और भी friends को देखेंगे और ये देखो ये कौन है आपको पता है यह कहां पर होता है? यह कौन है? इसका नेम क्या है? और यह कहां पर होता है? किसी को पता है? दिस इस डियर और डियर में किसका साउंड आ रहा है? सबसे पहले किसका साउंड आ रहा है डियर में? Now open the picture dictionary book I will show picture dictionary book And let's open the page number 30 Open your page number 30 please Here look at this This is D D D This is D And the sound of D is D And D D is for dance D D is for dance See look at this girl This is what she does She does dance I think so K1 class में to dance सबको करना आता है आता है ना सबको dance D D is for dance And the second one is Daughter The second one is Daughter The second one is Daughter D D is for daughter ये देखू ये daughter है And the third one One is D D is for ये क्या है ये तो अब आपको बता होना चाहिए मैंने तो आपको अभी बताया भी था कि ये क्या है अभी मैंने आपको उसके picture दिखाई थी फिर मैंने आपको बताया था ये कौन है और ये कहां पे रहता है अभी आपको दुबारा से बता देती हूं कि ये कौन है D-D is for deer what is this deer ये कौन है this is deer and come to the next page and look at this die what is this die और आपको पता हम die के सथ क्या करते है किस को पता है हम die के सथ क्या करते है मैं तो die के सथ play करती हूं आप play करते हूं die के सथ मैंने तो उसके साथ इतना play करती हूं लुडो कौन-कौन खेलता है कौन प्ले करता है लुडो को तो उसमें ये डाय होते है न तो हम इनके साथ प्ले करते हैं यह देखो इस ट्यूपल इस पॉट्स लगे में 1, 2, 3, यह कांट करने पड़ते हैं 1, look at these and यह देखो, यह कौन है डाइनासौर और डाइनासौर कितना बिग होता है न किसको पता है डाइनासौर बिग होता है और ड का फ्रेंड होता है किसी को पता है D is for Dinosaur What is this? Dinosaur D, Dinosaur D, Dinosaur and D, Die and look at this D is for Dish What is this? Dish D is for Dish D is for Dish और dish क्यों होती है जिसमें मामा जब खाना बनाती है तो मामा उसके इंदर डाल देती है और फिर मामा हमें food serve करती है डिश में डाल के और हम खा लेते है This is dish What is this? Dish Come to the next page and look at this doll ये देखो, ये कौन है? This is doll और doll किसकी friend होती है? Duh की friend होती है Duh is for doll Duh is for doll Doll किसकी friend होती है? Duh की friend होती है Doll में किसका sound आ रहा है? किसका सबसे बहले sound आते है doll में? मुझे तो Duh का sound आ रहा है Duh doll And Duh is for dolphin Look at this Duh dolphin Duh dolphin And look at this Door Look at this, ये क्या है? Door And door किसका friend है? Duh का friend है Duh is for door Duh is for door Look at these friends of Duh Duh is for doll Duh is for dolphin Duh is for door And Duh is for donkey Donkey मैंने अब आपको दिखाया था ना जो आपको मैंने पिक्चर दिखाया थी Donkey की और बताया था कि Donkey कौन होता है? Donkey किसका friend होता है? अब ही मैंने आपको बताया था ना Donkey is an animal And donkey is an animal And he is a friend of Duh Duh का friend होता है ये Turn the page and come to the next page And look at this drum Drum किस-किस ने देखा हुआ है And किस-किस को drum के साथ play करना आता है Drum is an instrument Drum एक instrument है And it's two sticks होती है And you play it with your hands If you play it with your hands And if you play it with your hands Duh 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 Drum Duh Duh Drum Duh Duh Drum What is this? Duh Drum And look at this ये कौन है? This is Duk This is Duck ये कौन है? Duk और Duk किस की friend है? Duh की friend है Kिस की friend है? Duh की friend है और हमने duck को भी देखा था ना यह पिक्चर में आपको दिखाए थी duck की और duck को आपने देखा था और वो देखो उसमें भी duck थी और duck कहां पर रहती है किसी को पते duck कहां पर रहती है duck water में रहती है K1 class और यह fly भी करती है लेकिन यह थोड़ा सा फ्लाइ करती है ज्यादा फ्लाइ नहीं करती है ओके now set with your mama and do learn letter sound and vocabulary of D, D आप मुझे अपने voice note भेजो और मुझे बताओ कि आपने इसको learn कर लिया है D, D को और D के friends को जब आप इसको learn कर लोगे तो हम next learn करेंगे next letter learn करेंगे उसको intro है इसको introduce करेंगे और फिर हम good work भी करेंगे और उसको write करना भी सीखेंगे D, D को और फिर आप मुझे अपना voice note भेजना मैं देखूंगी किस-किस ने अच्छा सा learn की है और कौन अच्छा-चा good work घर में कर रहा है और कौन नहीं कर रहा है ठीक है ना और फिर स्टार्स मिलेंगे जो good work करेंगे गुडबाई टेक कियर, have a good day अलाफ़ेस